तो जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे ही होंगे। तो साथियों, सबसे पहले नया साल की हार्दिक शुभकामनाएँ। नया साल आपको एक नई ऊर्जा दे और आपको अपने लक्ष्य तक पहुँचने में सहायता करे। तो चलिए हम लोग अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते हैं। तो साथियों, सबसे पहले हम आप लोग को बताना चाहते हैं कि अब से शायद हम लोग का ऑनलाइन का ही पूरा क्लास होगा, क्योंकि ऑफलाइन अब पहले की तरह लेना संभव नहीं रहा। तो हम लोग ऑनलाइन में ही पूरा क्लास को, पूरा सिलेबस को पढ़ने और समझने के प्रयास करेंगे। तो अब तो तुम लोग का हालत ऐसा हो गया होगा, हम्म, भैया ऑनलाइन। अब तुम लोग का मन में ढेर सारा सवाल आने लगा होगा, जैसे कि हम कुछ सवाल लिख के लाए हैं, से तुम्हारा मन में सवाल आया होगा ऑनलाइन सुनते ही कि अगर डाउट आ गया तो कैसे पूछेंगे। सही बात है कि नहीं? और देख ले जाओ, सिलेबस ख़त्म कीजिएगा ने, तीसर का ऑनलाइन में समझ तो आएगा ने। तो ये सब जो डाउट है, इस सब के लिए टेंशन नहीं लो। शकल पहले स्माइली बनाओ, हम है ना और तुम हो, अगर दोनों के बीच में बॉन्डिंग बढ़िया बन गया तो टेंशन नहीं लो, सिलेबस भी ख़त्म होगा, समझ में भी आएगा, सब कुछ आएगा। वैसे भी हम कुछ क्वेश्चन को लिख के लाए जो कि आमतौर पर सभी का डाउट रहता है, ठीक है। तो पहले अपना ये शकल को जो ऐसे किया हुआ है, हम्म, उसको सबसे पहले स्माइली में कन्वर्ट करो। चलो जो जो देख रहे हो सब स्माइली करो, हम्म, ठीक है। तो चलो हम लोग पहले सबसे पहले एक्सप्लेन कर देते हैं कि क्या-क्या हम लोग की समस्याएं आ सकती है या फिर क्या-क्या आप लोग के दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है। अगर कोई क्वेश्चन छूट जाए तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, कोशिश करेंगे हम उसका आंसर देने के लिए। जैसे सबसे पहले हम लोग को आना चाहिए कि अगर हम, हम लोग के पास कोई डाउट आ गया, जैसे हम लोग पढ़ रहे हैं, कोई टॉपिक समझ में नहीं आया, हाँ, मैंने आप लोग को एक्सरसाइज बनाने दिया, उसमें कोई क्वेश्चन नहीं बना, बहुत प्रकार के डाउट आता है। तो जितना भी प्रकार का डाउट हो, तो सबसे पहला चीज़ तो है कि यूट्यूब ने हम लोग को क्या दे रखा है, कमेंट बॉक्स। आप लोग कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप लोग को नहीं पर्सनली सॉल्यूशन चाहिए तो उसके लिए क्या कीजिएगा, मेरा ये व्हाट्सअप नंबर पे क्वेश्चन का फ़ोटो खींच दीजिएगा, जो पूछना है उसको लिख दीजिएगा। हम कोशिश करेंगे, कोशिश नहीं, अपने अंदर से, अपने तरफ से फुल प्रयास करेंगे कि उसका आंसर दे सके। फिर हम दूसरा क्वेश्चन आप लोग के लिए कि सिलेबस ख़त्म होगा ना तो टेंशन नहीं लीजिए। दसवां का सिलेबस कोई पहाड़ इतना सिलेबस नहीं है, बस एक छोटा सा, कितना सा छोटा सा सिलेबस है, ज़्यादा नहीं। मैथ में इतना चैप्टर है, साइंस का लिख के नहीं लाए, लेकिन मान लो साइंस का भी इतना चैप्टर होगा, ठीक है। तो ज़्यादा बड़ा सिलेबस नहीं है। अगर हम लोग ईमानदारी पूर्वक चार महीना मैथ और चार महीना साइंस पढ़ेंगे तो पूरा पूरी ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो सिलेबस के लेकर टेंशन नहीं लेना है, हम ख़त्म होगा तो होगा। आगे ऑनलाइन में समझ आएगा ना, अब देखो ये ऐसा क्वेश्चन पता नहीं आप लोग का दिमाग में आया कि नहीं आया, लेकिन मेरे दिमाग में आया तो हम मैंने लिख दिया कि ऑनलाइन में समझ आएगा ना, तो आप इसके लिए निश्चिंत रहिए। आप ईमानदारी पूर्वक मेरा पाँच वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है, पाँच दिन तो दे ही सकते, पाँच वीडियो देखिए, अगर समझ में नहीं आया तब बोलिएगा। कोई भी एक मतलब क्लास जिस दिन से शुरू करें उस दिन से लेकर कोई चैप्टर के अंत तक अगर कोई भी क्वेश्चन बच गया तब बोलिएगा, ठीक है। तो इसके लिए अभी रहने देते हैं, ऑनलाइन में समझ आएगा कि नहीं, क्योंकि इसको पहले भी हम पढ़ेंगे तब पता चलेगा। अगला आएगा कि आप कौन सा बुक पढ़ाइएगा, यह बात बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप पढ़ाने तो है कि आप बुक कौन सा पढ़ें, ठीक है भाई। तो देखो तुम्हारे पास कौन सा प्रकाशन का बुक है वो प्रकाशन लो, कोई प्रॉब्लम नहीं हमको। चाहे तुम्हारे पास एन सी आर टी है, भारतीय भवन है, के सी सिन्हा बुक है, आर डी शर्मा है, आर एस अग्रवाल है, कोई सा बुक हो कोई प्रॉब्लम नहीं। बट कोई एक अगर पूछोगे कि स्पेशली बताइए कि मतलब कौन सा खरीदे, सब तो खरीदना संभव है नहीं, तो मेरे हिसाब से के सी सिन्हा में ठीक ठाक क्वेश्चन रहता है, जिससे कि हमारा बोर्ड का एग्जाम काफ़ी मतलब सरल हो जाता है। उसको बनाने के बाद बोर्ड का एग्जाम एग्जाम नहीं लगता है। तो तुम लोग के सी सिन्हा बुक खरीद सकते हो। यह राइटर का नाम के सी सिन्हा है और प्रकाशन का बात करें जो मतलब उसको प्रकाशित करती है तो उसका नाम है स्टूडेंट्स फ्रेंड, ठीक है। बाकी तुम कोई भी बुक बनाओ उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगला आएगा कि एक सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों में एक कि नोट्स कैसे बनाएंगे, है ना। अगला क्वेश्चन क्या तुम लोग के दिमाग में आ रहा होगा कि हम चलिए समझ में आ गया, डाउट रहा पूछ लिए, नोट्स सवा कैसे होगा। तो देखो अगर तुम लोग चाहेगा तो नोट्स बन सकता है। हम ऐसे पढ़ाएंगे, ठीक है, पढ़ा रहे पढ़ा रहे, अब जैसे मेरा बोर्ड जाएगा भर, थोड़ा सा ना जाएंगे हम हट, बोर्ड हो गया खाली, हो गया ना बोर्ड खाली, बस उस समय तुम लोग ऐसे करके रोक देना वीडियो का, ठीक है, टिप रुक गया, और जैसे रोकेगा फटाफट, समझ रहे हो, छापना शुरू कर देना। जब छापल हो जाएगा फिर वीडियो लेना चालू कर। तो नोट्स बनाने का सबसे बढ़िया तरीका, हम आप लोग को लिखने का टाइम देंगे और वहाँ से हट जाएंगे। अगर इतना में भी ना हो तो बोलिएगा, कुछ और दिमाग लगाएंगे, लेकिन इतना तो हो ही जाएगा, है कि नहीं। एक बीच के हम लोग क्वेश्चन छोड़ दिए थे कि ऑनलाइन की समस्या सबसे बड़ी आती है कि पढ़ते पढ़ते डाइवर्ट हो जाते हैं। मतलब अभी ज़माना चल रहा है इंस्टाग्राम का, व्हाट्सअप का, शॉर्ट रील का, ये सबसे कैसे बचे कि भैया आपका वीडियो देखते देखते एगो आ गया इंस्टाग्राम का नोटिफिकेशन, उसको कैसे न दबाएं। तो देखो बाबू, पहला बात तो इसका कोई इलाज नहीं है, लेकिन अगर हम लोग चाहें तो इलाज बना सकते हैं। कोशिश करो कि कम से कम चार पाँच के ग्रुप में पढ़ने का।
अकेले पढ़ोगे डाइवर्ट हो जाओगे, याद रखना, अकेले पढ़ोगे हंड्रेड परसेंट डाइवर्ट हो जाओगे। तो उसको लड़ने का तरीका क्या है, हम लोग ग्रुप में पढ़ेंगे। तो अगर तुम्हारा डाइवर्ट होने का भी मन करेगा ना तो लाज से डाइवर्ट नहीं होगा। पता है क्या है कि देखिए ना, हमको देख के कोई क्या बोलेगा कि बताओ तो चार गो दोस्तवा जो बैठल रहेगा कि हरदम हरदम इंस्टाग्राम रील देखने चल जाता है, अथी करने चल जाता है। तो अगर इससे डिस्ट्रैक्शन से दूर रहना है तो कोशिश करो ग्रुप में पढ़ाई करने का, अगर हो सके तो। उसके बाद और भी कुछ करना चाहते हो तो जितना चीज़ का पढ़ाई के समय एगो आता है ऑप्शन do not disturb का, जानते हो, उसमें किसी का नोटिफिकेशन में नहीं आएगा, तो उसको भी ऑन कर सकते हो। लेकिन ज़्यादातर कोशिश करना ग्रुप में पढ़ने का, जितना ग्रुप में पढ़ोगे उतना बढ़िया रहेगा, ठीक है। तो डिस्ट्रैक्शन से बचने का तरीका हमको यही अच्छा लगा। अब थोड़ा सा बता देते हैं कि हम आप लोग को क्या क्या पढ़ाएंगे। तो मैं आप लोग को मैथ और साइंस पूरा, साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सभी पढ़ाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पूरा खत्म होगा, टाइम पे ख़त्म होगा। अब हम लोग तो पहले, सबसे पहले मैथ खत्म करेंगे, पूरा मैथ नहीं, हाँ, आधा मैथ खत्म करेंगे, उसके बाद साइंस की ओर जाएंगे। तो आज हम लोग समझ लेते हैं कि हमारा मैथ में सिलेबस क्या क्या है, ठीक है। इससे पहले अगर आप लोग का कोई डाउट है तो फटाफट कमेंट में टाइप कर दीजिए, है कि नहीं, कोई दिक्कत नहीं। हम लोग समझते हैं कि मैथ में हमारा क्या क्या सिलेबस है, कोई दिक्कत? ये खाली बस अगर आप लोग इसमें पढ़े होंगे कुछ तो बढ़िया है, नहीं पढ़े होंगे तो, तो भी बढ़िया है, कि क्या दिक्कत है। अरे कल नहीं पढ़े तो क्या मतलब आज नहीं पढ़ेंगे, अब से पढ़ेंगे, ठीक है। चलो तो हम लोग अब समझते हैं कि मैथ में हम लोग का सिलेबस क्या क्या है। याद रखना क्लास टेंथ का मैथ एग्जैक्ट टू एग्जैक्ट तो नहीं बोलो, लेकिन सत्तर से अस्सी परसेंट नाइन्थ का मैथ है। अगर आप लोग नाइन्थ में बढ़िया से पढ़े होंगे तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। लेकिन अब तो फिर आधा आदमी का शकल ऐसा हो गया होगा, हम्म, नाइन्थ में तो पढ़े नहीं है, कोई बात नहीं। तुम अगर नाइन्थ में नहीं भी पढ़े हो, दसवां में ईमानदारी पूर्वक पढ़ लेना, का जो प्रॉब्लम होने तो हम देंगे नहीं, लेकिन तुम अपने ओर से कोशिश करना पूरा सिलेबस पढ़ने का, ठीक है। हाँ, अब तुमको मिनिमम क्या आना चाहिए, तो जितना मैथ का बेसिक जो होता है, जैसे जोड़ घटाव गुना भाग, भिन्न के जोड़ भिन्न के घटाव, ये सब आना चाहिए। दूसरा चीज़ हिंदी पढ़ना आना चाहिए। बाकी मैथ सिखाने की मेरी जिम्मेदारी, ठीक है। साथ में तुम्हारा तुम भी थोड़ा जोड़ दे देना। आगे अब हम लोग चलते हैं कि मैथ का हमारा सिलेबस क्या क्या है। सबसे पहला चैप्टर आता है वास्तविक संख्या, ठीक है। ठीक है, वास्तविक संख्या में क्या क्या पढ़ेंगे, तो कभी नाम सुने हो, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, सम संख्या, जिसके पीछे पीछे संख्या जितना पढ़े थे ना हम लोग बच्चा में, सम संख्या, विषम संख्या, अभाव संख्या, सब किसमें पढ़ेंगे, वास्तविक संख्या में। तो पहला चैप्टर क्या है, जो हम लोग बच्चे से पढ़ते आ रहे हैं, सम संख्या किसे कहते हैं, प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं, पूर्ण संख्या किसे कहते हैं, सारा चीज़ किसमें है, वास्तविक संख्या में। पहला चैप्टर क्लियर।
अभी अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा है, बस ये मान लो कि हमको आगे पढ़ना है, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं। जब पढ़ेंगे तब समझेंगे। दूसरा चैप्टर हम लोग का आता है बहुपद। बहुपद ऐसे हमारा किताब तीन चैप्टर को अलग अलग करके देता है, ये तीनों के एक ही चैप्टर में देना चाहिए था, लेकिन एक लेंदी चैप्टर हो जाता है, इसलिए इसको डिवाइड कर दिया तीन चैप्टर में, बहुपद, दो चार वाले रैखिक समीकरण और द्विघात समीकरण। ये क्या है? तो पहला टॉपिक में आता है बहुपद। बहुपद में हम लोग सीखेंगे कि किसको बहुपद बोलेंगे, किसको बहुपद नहीं बोलेंगे, मतलब बहुपद के पहचानने का तरीका। उसके बाद इसी में आएगा कि शून्यांक, गुण्यांक, ये सब जो कभी नाम सुना होगा तो ठीक है, नहीं सुना है तो भी बढ़िया बात है। उसके बाद अगला चैप्टर आता है दो चार वाले रैखिक समीकरण। यह चैप्टर हमारे बिहार बोर्ड के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इससे एक पाँच नंबर का ही तो कन्फर्म आएगा ही आएगा ग्राफ पारने के लिए, ठीक है। और भी बहुत सारा इससे क्वेश्चन आता है। फिर एक आता है द्विघात समीकरण, इसमें भी हम लोग क्या है तो यक्स का मान निकालने सीखेंगे। ये सब कभी सुना है? यक्स स्क्वायर, विवेचक, कभी नाम उन सबने सुने हो? मूल अगर नहीं सुने हो सुन लेंगे, टेंशन लेने की बात नहीं है। ऐसा नहीं कि लग रहा है लगाता होगा जा गया, कुछ नहीं गया, अभी सब कुछ धीरे धीरे आएगा, ठीक है। ये तो हम बता रहे हैं कितना चीज़ हमको पढ़ना है। फिर एक, एक पांचवा नंबर के चैप्टर आता है समांतर श्रेणी। समांतर श्रेणी यह एक नया चैप्टर है। समांतर श्रेणी हम लोग टेंथ के पहले नाइन्थ, एट, सेवन इस सब में कभी नहीं पढ़े हैं। समांतर श्रेणी में क्या होता है, वही सा जो एक निश्चित अंतराल के बाद, मतलब एक निश्चित अंतराल को फॉलो करे। जैसे तुम लोग देखे हो दो, चार, छः, आठ, दस, इसमें अंतराल कितना का आ रहा है, दो का। तो इतना प्रकार का जितना जैसा श्रेणी होगा जो निश्चित अंतराल का फॉलो करे वो सबको बोलते हैं समांतर श्रेणी। को दिक्कत है, जब पढ़ेंगे तो और अच्छा से जानेंगे। अभी बस इतना समझ लो कि एक चैप्टर है, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा सबसे इंपॉर्टेंट जो कि आता है ज्यामिति। ज्यामिति में टोटल हम लोग का दसवां में तीन चैप्टर पढ़ने का है, एक त्रिभुज, वृत्त और रचना। रचना से तो एक पाँच नंबर कन्फर्म है, त्रिभुज और वृत्त में भी मिला मिला के दस पंद्रह नंबर आइए जाता है, ठीक है। फिर और अगला चैप्टर आता है नियामक ज्यामिति। नियामक ज्यामिति हम लोग का नाइन्थ से बस थोड़ा सा बढ़ा दिया है, जहाँ तक हम लोग नाइन्थ में पढ़े थे उससे एक स्टेप आगे। फिर वही आदमी रोने लगेगा जो नाइन्थ में नहीं पढ़ा था, तो टेंशन नहीं लेने का। हम सबसे पहला मेरा मोटो यही रहेगा कि नाइन्थ का पढ़ाएं, उसके बाद टेंथ में पहुँचे। कभी भी हम ऐसा नहीं होता है कि नाइन्थ वाला छोड़ के टेंथ वाला पढ़ाने चले जाते हैं। तो हम मान के चलते हैं कि हमारा भी वही आता है जिसको कुछ नहीं आता है, ठीक है। तो हम वैसे विद्यार्थियों को ज़्यादातर फोकस करते हैं जिसको कुछ नहीं आता, ठीक है। तो डरना नहीं है, दोनों मिल कर लड़ेंगे, देखते हैं कैसे नहीं हारता है, ठीक है। अगला चैप्टर चलते हैं। अगला चैप्टर आता है <clears throat> त्रिकोणमिति।
यह भी एक ऐसा चैप्टर है जो कि इसके पहले हम लोग कभी नहीं पढ़े होंगे, यह भी हम लोग के लिए एकदम बिल्कुल नया होगा। और ये त्रिकोणमिति ऐसा चैप्टर है कि इससे नंबर तो भर भर के आएगा ही आएगा, प्लस में अगर बाबू अभी तुम यहाँ पढ़ लिया तो तुम्हारा ग्यारहवा सॉरी एलेवेंथ ट्वेल्थ आगे का जितना अपर लेवल का स्टडी है सब बढ़िया हो जाएगा, क्योंकि इसका यूज भविष्य में होने के बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है, जरीमनी ने बहुत ज़्यादा होगा। उसके बाद इसी का एक दूसरा चैप्टर है त्रिकोणमिति का अनुप्रयोग। पहले हम लोग सीख लेंगे कि त्रिकोणमिति में किसको साइन थीटा कहते हैं, कोस थीटा, उसके बाद थोड़ा उसका अनुप्रयोग सीखेंगे जिसका अलग तरह का नाम से हम लोग जानते हैं हाइट एंड डिस्टेंस, ऊंचाई और दूरी। तो उसी का एक अल, मतलब बढ़ाया हुआ फॉर्म है ऊंचाई और दूरी। फिर हम लोग का शुरू हो जाएगा अगला पार्ट क्षेत्रमिति। क्षेत्रमिति में हम लोग मुख्य रूप से किसको किसको पढ़ेंगे, तो पहला वृत्त से रिलेटेड क्षेत्रफल पढ़ लेंगे, उसके बाद पढ़ेंगे शंकु, गोला, आयतन, घन, घनाभ, ये सब अगर नाम सुने हो तो ठीक है, नहीं तो फिर वही बात है पढ़ेंगे और क्या। फिर एक आता है सांख्यिकी। सांख्यिकी में किसको किसको पढ़ेंगे, सांख्यिकी में पढ़ेंगे माध्य, माध्यिका, बहुलक, और अंत में एक चैप्टर बचता है प्रायिकता। अभी यही प्रायिकता डिसाइड करेगा कि तुम्हारे पास होने की संभावना कितनी है, है कि नहीं। इसीलिए इसको कहाँ रखा गया है, अंत में, कि शुरुआत में तुम पढ़ लो सबको, अंत में देखेंगे तुम्हारी पास होने की प्रायिकता कितनी है, तुमको टॉप करने की प्रायिकता जरीमनी है कि नहीं। तो ज़्यादा है, हाँ तुम लोग का लगता होगा क्या भैया आए नया साल एकदम पूरा एकदम हम्म, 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 टेंशन नहीं लेवे के, ये सब कभी भूल जाओ। बस इतना में अगर किसी को प्रॉब्लम है तो ये बताओ कितना में, इतना में कि डाउट कहाँ से पूछे, अगर इसमें कोई प्रॉब्लम है, सिलेबस ख़त्म होगा कि नहीं, अगर इस सब में डाउट लगता है तब पूछो, क्योंकि ये जो हम मैथ का सिलेबस पढ़ाए हैं तुम लोग को बताएं, ये तो चैप्टर बाई आते रहेगा, पढ़ाते जाएंगे, आते जाएगा, पढ़ाते जाएंगे, कोई दिक्कत? हम्म? तो और बता, सब ठीक ठाक है ना? ऑनलाइन पढ़ने में मज़ा आ रहा है? ये खास करके वैसे लोगों के लिए जो इससे पहले अभी तक ऑफलाइन में पढ़े हो, तो टेंशन नहीं लो, हमारा क्लास कभी भी बोरिंग वाला नहीं होगा। ऐसा नहीं कि आओगे चुपचाप लिखोगे, असल का नहीं, थोड़ा हंसेंगे खेलेंगे उसके बाद पढ़ेंगे, है ना। क्योंकि पढ़ने में मन तभी लगता है जहाँ पे हम्म, क्या लगता है, इंजॉय आता है, है ना, मतलब मस्ती लगता है, समझ रहे हो ना। जैसे कि तुम लोग कत्ते मूवी देखा हो, उसमें सबसे बढ़िया मूवी कौन लगता है तुमको, जरा में हमें हमेशा हंसाते रहे। तो वैसा ही ढंग से हम लोग भी कोशिश करेंगे, अपने इस स्टडी को इस ढंग से तैयार करेंगे कि हमको हंसते खेलते पूरा दसवां क्या हो जाए, पार हो जाए और पता भी ना चले कि दसवां गया कब, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं सिलेबस के साथ। सिलेबस में सबसे पहले क्या स्टार्ट करने जा रही है पता है ना रे?
मैथ। मैथ में कौन सा चैप्टर? तो शुरुआत शुरू कर देते हैं, वास्तविक संख्या। एक एक बाई एक एक चैप्टर तो पढ़ाना है ही है, तो सभी को पढ़ाते जाएंगे, कोई दिक्कत है? तो जब ये वीडियो देख ही लिए हो तो अपना शकल इस प्रकार का बना लो, हम्म, ऐसा करके नहीं कि अब दसवां में आ गए, पढ़ना पड़ेगा, बहुत सारा मेहनत करना पड़, ये सब नहीं। दसवां आ गए, दसवां के मैथ के साथ मस्ती करना पड़ेगा, ऐसा थॉट के साथ आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।